दोस्तों हो गया है नॉमिनेशन टास्क और नॉमिनेशन टास्क में नॉमिनेट करने का पूरा अधिकार मिला है Siddharth Shukla को। Siddharth Shukla को शायद इसलिए पूरा अधिकार मिला होगा क्योंकि पूरा घर एक मत होकर उन्हें वोट किया था, या कहीं ना कहीं बिग बॉस जब भी कुछ चीजें लेकर आते हैं तो कोशिश करते हैं कि कहीं ना कहीं दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए। हालांकि नॉमिनेशन टास्क के पता भी ये भी चल रहा था कि आ, कितने जेन्यून है Siddharth Shukla और कितने नहीं। पर दोस्तों सबसे ज्यादा मजा आया मुझे ये देखकर कि कहीं ना कहीं रश्मि ने आ, रश्मि ने बिग बॉस देखकर आई हैं, ये तो पूरा मैं जानता हूं एंड सभी जानते हैं। तो रश्मि बोलती हैं कि यार कहीं ना कहीं ना बिग बॉस बहुत ज्यादा बायस्ड हो चुके हैं Siddharth Shukla को लेकर, सिर्फ Siddharth Shukla ही सही नजर आ रहे हैं उनको। कहीं ना कहीं भाई बाहर फैंस का भी यही कहना है कि यार आसिम तो दोस्त था ना, क्या दोस्ती निभाई है, डायरेक्ट नॉमिनेट कर दिया। पर मेरे दोस्त, मैं जानता हूं कि आसिम के फैंस हमेशा आसिम को पॉजिटिव नजर से देखते हैं, Siddharth Shukla के फैंस Siddharth Shukla को राइट नजरिए से देखते हैं। इवन जब यूट्यूबर्स जो है, जो वीडियोस हम लोग review करते हैं ना, आपके पास पहुंचाते हैं, तो अगर हम कहीं सिद्धार्थ के बारे में ज्यादा बात करते हैं या आसिम के बारे में ज्यादा बात करते हैं तो लोग हमारे कमेंट बॉक्स में ये भी लिख देते हैं कि आप पी आर हो क्या आसिम के या सिद्धार्थ के या आरती के या शेफाली जरीवाला के या बिग बॉस या सलमान फलाना ढिमका, कुछ भी लिख देते हैं। पर मैं दोस्तों आपको एक बात बता दूं कि नॉमिनेशन की सबसे बेस्ट पार्ट ये रही कि Siddharth Shukla ने पूरी की पूरी एक दल को डाल दिया है नॉमिनेशन में। हालांकि उन्होंने इस नॉमिनेशन टास्क में ये भी सिद्ध कर दिया, जो आरती बार बार बोलती है कि हर बार मैं तेरे को सपोर्ट करती हूं पर तू मेरे लिए नहीं बोलता है, सिद्धार्थ ये प्रूफ कर दिया कि भाई मैं हर बार तो नहीं आऊंगा, लेकिन जहां पर एक्सट्रीम कंडीशन होगा और तुझे बचाने की बारी आएगी वहां पर मैं जरूर खड़ा रहूंगा। बात तो ये सीधा तय था दोस्तों कि अगर पारस की जगह आरती जाती तो दो सौ दस परसेंट सिर्फ और सिर्फ आरती घर के बाहर जाती, पर कहीं ना कहीं पारस को इस नॉमिनेशन में भेजकर Siddharth Shukla ने पारस को भी बचा लिया और ये तय कर दिया कि उन्हीं के ग्रुप का कोई एक बंदा जाए। हालांकि सिद्धार्थ बहुत अच्छे से जानते हैं कि Asim Riyaz अब नहीं जाएगा घर के बाहर इन लोगों के बीच में, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग कैंडिडेट है। वहीं कहीं ना कहीं दोस्तों अब निकलने की बारी आती है घर में से कहीं ना कहीं शेफाली जरीवाला, हिमांशी खुराना और रश्मि देसाई। पर दोस्तों जैसे पिछले हफ्ते हम लोग ने देखा था कि जो वोटिंग ट्रेंड था and the kind of people were started liking Rashmi Desai, वो वहां पर दिख रहा है कि रश्मि देसाई को वोटिंग मिल रहा है। तो वहां पर कहीं ना कहीं शेफाली जरीवाला और हिमांशी खुराना जो है वो बॉटम में नजर आएंगे। पर कहीं ना कहीं बिग बॉस को ये लगता है कि नहीं, शायद ये जो लोग हैं अभी जो नॉमिनेट हुए हैं इसमें एक तरफा हो गया है पूरा, थोड़ा सा मजा आना चाहिए, इसलिए बिग बॉस ने नहीं खोला है वोटिंग लाइन। आज एक रात होने वाला है टास्क और उस टास्क के बाद डिसाइड होगा कि इस हफ्ते एविक्शन के लिए नॉमिनेटेड सदस्यों को रखना है या वोटिंग लाइन क्लोज ही रखना है। वैसे दोस्तों एक बेस्ट पार्ट ये नजर आया कि उन्होंने आसिम को, जो लोग बोल रहे थे आसिम को डायरेक्ट नॉमिनेट किया, जहां तक मैं देख रहा हूं कि आसिम, सिर्फ मुझे आसिम नजर आ रहे हैं दो दिन से प्लानिंग करते हुए अगेंस्ट Siddharth Shukla. एंड हिमांशी बहुत हिमांशी एंड रश्मि देसाई बहुत अच्छे से सपोर्ट कर रही हैं। वहीं कहीं ना कहीं विशाल चाह रहे थे चाह रहे हैं कि मैं अंदर आऊं या नहीं आऊं, वो अभी भी इस कंफ्यूजन में हैं। पारस बहुत ही ज्यादा क्लियर नजर आ रहे हैं कि अब मुझे चलना है Siddharth Shukla के साथ ही, आगे देखा जाएगा कि कब उसको छोड़ना है कब नहीं छोड़ना है। हालांकि दोस्तों बहुत प्यारा इस नॉमिनेशन टास्क में मजा आया कि मायरा को उन्होंने बचा लिया क्योंकि उन्हें मालूम है कि मायरा कमजोर है। Paras chhabra को नॉमिनेशन टास्क में डालने के पीछे रीजन यही है कि Siddharth Shukla एंड शहनाज गिल के जितने भी फैंस हैं, maximum fans going to vote Paras Chhabra. And मैं ये बोल सकता हूं दोस्तों, जैसे पिछली बार पारस बॉटम टू में थे, इस बार टॉप टू में आने वाले हैं Paras chhabra. बहुत ज्यादा मजा आएगा दोस्तों। हालांकि आपको कैसा लगा सिद्धार्थ का नॉमिनेटेड कंटेस्टेंट को नॉमिनेट करना? और मैं एक चीज बताना चाहूंगा कि अगर रश्मि देसाई एंड फैंस ऐसा सोच रहे हैं कि Siddharth Shukla को एक तरफा ये पावर दिया गया है, तो अगर आपने मराठी बिग बॉस देखा है तो जब शिव ठाकरे कैप्टन थे तो शिव ठाकरे को भी मिला था सेम पावर। और ये पहली बार नहीं, कई सीजन्स में ये टास्क आए हुए हैं, तो ऐसा कोई सोचने की बात नहीं है कि बिग बॉस बहुत ज्यादा बायस्ड है सिद्धार्थ को लेकर। मिलते हैं किसी नए वीडियो में दोस्तों, किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for loving my channel and keep subscribing my channel and bell icon जरूर प्रेस करें ताकि आपको मिलता रहे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन।